तो मैंने यहाँ पे फरवरी 2024 का गोल्ड पास क्लेम कर लिया है, वो भी जीरो डॉलर्स में। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये Google Play Pass का एक special offer है जो कि हमने लास्ट मंथ भी क्लेम किया था। अब लास्ट मंथ भाई बहुत सारे लोगों का ऑफर क्लेम हो गया था, लेकिन इस बार बहुत सारे लोगों को बहुत सारे इशूज आ रहे हैं। तो मैं सारी चीजें इस वीडियो में एड्रेस करने वाला हूं ताकि भाई जितने भी आपके प्रॉब्लम है उन सभी का आपको रीजन एंड भाई उसका सोल्यूशन पता चल जाए। अब गाइस आप में से मोस्ट ऑफ लोग जिन्होंने लास्ट मंथ वाली वीडियो देखी होगी उनको ऑलरेडी पता होगा प्रोसेस क्या है भाई, किस तरीके से आपको ये गोल्ड पास क्लेम करना है। सबसे पहले गाइस जिनको यहाँ पे ऑफर शो नहीं कर रहा है उसके पीछे तीन यहाँ पे फैक्टर्स हैं कि ऑफर किनको शो करेगा किनको नहीं करेगा। और ये चीज एकदम यहाँ पे आपको अगर एक बार समझ आ जाएगी ना तो आपकी कोई भी डाउट नहीं रहेगी। वीडियो में मैंने तीनों फैक्टर्स को अच्छे से इंक्लूड करके एक्सप्लेन किया है, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। बाकी गाइस जो हमारे चैनल पे यहाँ पे रेगुलरली वीडियोस देखते रहते हैं उन्होंने काफी सारे ऐसे ऑफर्स के फायदे उठाए। तो अगर आपने अभी तक यहाँ पे सब्सक्राइब नहीं किया आप भी यहाँ पे जुड़ सकते हैं हमारे इस यूट्यूब फैमिली में सब्सक्राइब करके घंटे को ऑल पे करके। अब गाइस जिनको कुछ भी नहीं पता, बेसिकली प्ले पास जो है उसको लेने के बाद आप जब प्ले स्टोर में देखोगे आपको बहुत सारे गेम्स के ऑफर्स देखने को मिलेंगे। तो उन्हीं में से एक अपना clash of clans है जिसका ऑफर है the gold pass included with play pass. इसकी एंड डेट देख सकते हो आप लोग फर्स्ट मार्च है, तो ये हर महीने आता है फिर उसके नेक्स्ट महीने एक्सपायर होता है, तो ये बेसिकली हर महीने चलता रहेगा ऑफर। और इस ऑफर को हम सिंपली यहाँ पर सेव कर चुके हैं, आप देख सकते हो सेव लिख के आ रहा है, बस हमें गेम खोल के इसे क्लेम करना है। लास्ट मंथ हमको प्ले पास जो है नाइंटी परसेंट डिस्काउंट में मिल गया था, मतलब लगभग एकदम फ्री ही बोल सकते हो उसे। इस बार यहाँ पे ये बात है कि ये फ्री में नहीं है अपना प्ले पास, इस बार का प्ले पास जो है नाइंटी परसेंट ऑफ में आपको नहीं मिलेगा। लेकिन स्टिल यहाँ पे प्ले पास का जो प्राइस है वो बहुत ही कम है गोल्ड पास से। तो प्ले पास लेने के बाद वहां पे एक FREE Gold Pass इंक्लूडेड है और प्ले पास का प्राइस बहुत कम है यहाँ पे गोल्ड पास से, तो इसलिए यहाँ पे ये बेनिफिट वाली बात है। के अंदर हमारा जो अकाउंट था इसका रीजन जो है यूएसए था, उस वाले अकाउंट से मैंने प्ले पास को लिया, तो हमें ये सारे ऑफर शो करने लगे। फिर सिंपली हम लोगों ने यहाँ पे clash of clans वाले ऑफर को कर लिया भाई सेव, और इसके बाद फिर आपको अपना clash of clans खोलना है और clash of clans के अंदर आपको जब ऑफर दिखे तो उसे सिंपली आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से भाई क्लेम कर लेना है। और यहाँ पे आपका एरर अगर शो होता है भाई तो आपको सिंपली क्या करना है कि अपना जो है clash of clans का क्लियर कैच वगैरह कर लेना, अगर हो सके री इंस्टॉल कर लेना वापस ट्राई करना, तो वो चीज फिक्स हो जाएगी जिनका। एंड मेरा तो कुछ नहीं हुआ, मैंने सिंपली क्लेम किया और मेरे को ये ऑफर मिल गया। अब गाइस लास्ट मंथ वाली वीडियो में हमने डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया था कैसे हम लोग ये ऑफर जो है डॉलर्स में क्लेम करते हैं। इस ऑफर को क्लेम करने के लिए आपको डॉलर से करना पड़ेगा, मतलब हमारा यहाँ पर जो प्ले स्टोर का यहाँ पर रीजन है इस वाले अकाउंट में जिससे हम ऑफर क्लेम कर रहे हैं वो यूनाइटेड स्टेट्स पे है, तो उसी में ये काम करेगा, मतलब कहने का ये इंडियन वाले में नहीं करेगा। चलिए बात करते हैं सारी प्रॉब्लम्स के बारे में और वो तीन फैक्टर्स के बारे में यार। अब जिन्होंने लास्ट मंथ यहाँ पे नाइंटी परसेंट ऑफ मिला था उनका अपकमिंग थ्री मंथ तक अपने आप नाइंटी परसेंट ऑफ में ही अपडेट होता रहेगा, ऐसा खुद गूगल ने मेंशन किया था। लेकिन जिन्होंने भाई वो मिस कर दिया नाइंटी परसेंट ऑफ, आपको रिन्यू नहीं करना, आपको यहाँ पे वापस से नया बाय करना पड़ेगा। तो प्ले पास बाय करते समय आपको बस दो चीज का ध्यान रखना है। ऊपर की तरफ यहाँ पे clash of clans का आइकन दिखे जब आप प्ले पास बाय कर रहे हो उस पेज पे, और अगर वो नहीं दिख रहा तो कम से कम नीचे भाई आप स्क्रॉल करना और ऐसे ऑफर्स एवरी मंथ वाली जगह पे आप स्क्रॉल आजू बाजू करके देख लेना, ये वाला ऑफर दिखना चाहिए जो कि है। तो अगर आपको ये ऑफर नहीं दिखता है प्ले पास बाय करने वाले पेज में तो इसका मतलब है आपके प्ले पास में गोल्ड पास इंक्लूड नहीं है, तो आपको वहां पे नहीं लेना है। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जिन लोगों ने अपना जो है प्ले स्टोर सेटिंग से रीजन जो है यूनाइटेड स्टेट वगैरह कर लिया, उनमें से भी काफी लोग हैं जिनको ये शो नहीं कर रहा है। तो इस बार यहाँ पे थोड़ा बहुत ना लक का भी सीन है, काफी लोगों को दिख रहा है, काफी लोगों को नहीं दिख रहा है। तो अगर आपके में नहीं दिख रहा है ना तो आपको नहीं बाय करना है, वरना फिर आपको नहीं मिलेगा गोल्ड पास। सेकंड चीज, यहाँ पे जो लोग ट्रायल बेसिस पे प्ले पास लेंगे उनको ये ऑफर नहीं मिलेगा, खुद गूगल से हमने चीज़ कंफर्म की है उनके हेल्प एंड सपोर्ट से बात करके कि लेजिट जब आप पैसे देके मतलब प्ले पास लोगे ना, मतलब जो उसका ओरिजिनल प्राइस है, ट्रायल वाले प्ले पास के अंदर अपना गोल्ड पास इंक्लूडेड नहीं है, कोई भी ऑफर जो ऐसे अपने गेम वाले वो इंक्लूडेड नहीं है, वो ओरिजिनल प्ले पास के साथ इंक्लूड रहेंगे। अब काफी लोग ऐसे थे जिन्होंने लास्ट मंथ यहाँ पे जनवरी का प्ले पास लिया था और अब उनका यहाँ पे प्ले पास अभी एक्सपायर नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता दूं भाई, वो पुराने वाले प्ले पास का गोल्ड पास आपने ऑलरेडी क्लेम कर लिया है। हर प्ले पास के मतलब हर महीने का प्ले पास सब्सक्रिप्शन जब आप लेते हो पैसे देके, तो उसके बदले में आपको एक गोल्ड पास मिलता है। तो लास्ट वाले महीने का जो प्ले पास था उसका सब्सक्रिप्शन का गोल्ड पास तो आपने ऑलरेडी क्लेम कर लिया है। तो अब सेंस बन रहा होगा भाई कि वापस से उसमें सेकंड गोल्ड पास थोड़ा आएगा। जब नया प्ले पास आप बाय करोगे, अपना रिन्यू करोगे अपना जो आपका प्ले पास सब्सक्रिप्शन है, तभी आपको नया गोल्ड पास मिलेगा। ये चीज है। तो काफी लोग जो कंफ्यूज थे, तीन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जो मैंने अभी तीनों फैक्टर्स मेंशन किए कि भाई अगर आपका प्ले पास जो है अभी तक रिन्यू नहीं हुआ है तो लास्ट मंथ के प्ले पास से आप दोबारा गोल्ड पास नहीं ले सकते हो। ये थोड़ा कंफ्यूजन है बंदों में, तो ये चीज भी यहाँ पे आई होप अब क्लियर हो चुकी होगी। बाकी गाइस हमारे Discord सर्वर पे भी हम लोग यहाँ पे डिस्कशंस वगैरह करते रहते हैं। एंड देखो भाई, इन भाई ने काफी यूजफुल इन्फॉर्मेशन भी शेयर किया है। एंड्रॉइड भाई ने अपना यहाँ पर शेयर किया भाई कैसे इनको यहाँ पर FREE GOLD PASS मिला। मैं आपको अपना बताता हूँ भाई मेरा क्या सीन है। देखो लास्ट मंथ मेरा यहाँ पर जिस आईडी से मैंने प्ले पास बाय किया था ना, तो उसका मैंने तो गोल्ड पास क्लेम कर लिया था, तो अभी तक मुझे ऑफर शो नहीं कर रहा था। लेकिन जैसे उसको यहाँ पे मैंने रिन्यू किया, फिर रिन्यू करने के बाद मुझे ऑफर वापस से coc का शो करने लगा मेरे प्ले स्टोर के अंदर। तो मतलब लास्ट वाले मंथ में आपने जिस वाले प्ले स्टोर अकाउंट से क्लेम किया था ऑफर, उसी में आप वापस चेक करोगे, वापस न्यू वाला प्ले पास सब्सक्रिप्शन लेके, यानी रिन्यू करके या फिर नया वापस से बाय करके रीसब्सक्राइब करके, तभी आपको ये इस बार का ऑफर शो करेगा गोल्ड पास का। बाकी इस फ्यूचर में भी किसी ऑफर को मिस ना करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे जरूर से कर लेना।